हे गाइस, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to enable split screen in Vivo. So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वीवो के इस डिवाइस में आप किस तरीके से Split Screen ऑन कर पाएंगे। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। सो गाइस, अगर आप कोई व्हाट्सअप या फिर फेसबुक या फिर नेटफ्लिक्स देख रहे हैं तो आपके पास अगर कोई भी जैसे नोटिफिकेशन आती है तो आप उसे यहाँ पे स्प्लिट करके छोटी स्क्रीन में देखना चाहते हैं और वो भी दोनों चीज़ देखना चाहते हैं तो एक साथ से कर सकते हैं इस फ़ोन में। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, जैसे कि यहाँ पर नेटफ्लिक्स को ओपन कर लेते हैं। करने के बाद यहाँ पर अगर आप इस तरीके से स्वाइप अप करेंगे या फिर मैसेंजर ओपन कर लेते हैं, ओके गॉट इट। और यहाँ पर ऊपर नीचे से ऊपर की ओर थ्री फिंगर को स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपका दो दोनों स्क्रीन यहाँ पर चलने लगती हैं। आधी स्क्रीन में यहाँ पर आपके मैसेंजर और यहाँ पर आधी स्क्रीन में आपके इस तरीके से दूसरे एप्लीकेशन कोई भी यूज कर पाएंगे आप। ओके, तो यहाँ पर इस सेटिंग को आप कैसे ऑन कर पाएंगे, इसके लिए आपको सेटिंग्स पर जाना होगा। सेटिंग्स पर जाने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेना है नीचे की ओर और यहाँ पर आपको मिलता है शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटीज़ पे क्लिक करना है। यहाँ पर स्मार्ट स्प्लिट कर, कर देना है और यहाँ से इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर इंटर करना है और यहाँ से आपको इस दोनों ऑप्शन को ऑन कर देना है। ओके, इस तरीके से। तो यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन में आप यहाँ पर इस तरीके से थ्री फिंगर से कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप थ्री डॉट पे जाकर भी कर सकते हैं इस तरीके से। बाकी आपको नोटिफिकेशन बार में भी मिल जाता है। इस तरीके से आप यहाँ पर कर पाएंगे। ओके, तो जैसे यहाँ पर रिसेंट टास्क में जाते हैं तो यहाँ से भी आपका थ्री फिंगर से कर सकते हैं और बाकी यहाँ पर भी आपको ऑप्शन मिल जाते हैं स्प्लिट करने के। Okay, so guys, I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।